सत्रा सप्टेम्बर से दो अक्तूबर इपंद्रा दिन देश भर के सभी जरूरत मन्द लोगों की सिवा में हमारे जैसे कई कारेकरता इसको लगाएंगे प्रदानमंत्री जी एक छोटे से गाउ के घरिब परिवार में जन्म लेकर दुनिया के सबसे बड़े लोगतंत्र के प्रदानमंत्री बने नकेवल प्रदानमंत्री बने दस साल में दुनिया भर से पंद्रा अलग-अलग राष्ट्रों ने इनको अपना सर्वोच पुरसकार देकर नकेवल प्रदानमंत्री जी हमारे देश का गोरो बड़ाया है अदेश की एक सो चालोई करोड की जनता बहुत मन के साथ इनके दिरगायूस के लिए प्रभू प्रातना कर रही है मैं और असुनी जी भी वो प्रभू प्रातना के साथ अपने आपको संबद्न करते हैं मित्रो आज की प्रेस्वारता मोदी जी की तीसरी सरकार के पहले सौद इनके कामकाज पर आपको सुचना देने के लिए बुलाई गई हैं जैसा आप जानते हैं लगातार दस साल भारत के विकास को समर्पित भारत की सुरक्षा को समर्पित और भारत के गरीब गोके कल्यान को समर्पित सरकार चलाने के बाद इस आम चुनाव में तीसरी बार भारतिय जनता पार्टी को और हमारे साथिय दलो को सरकार बनाने का एक जनादेश सरकार ने दिया इसके परिणाम सरुप साथ साल के बाद पहली बार कोई एक नेता तीसरी बार अपनी घोषणा के साथ देश का प्रधानमंत्री बनकर देश का नेत्रू तो कर रहा है साथ साल के बाद पहली बार इसमें रादितिक स्थीरता का माहूल आया है और नितियों के सातत्यों को भी हमने अनुभव किया है और नितियों की दिशा नितियों की घती और नितियों को क्रियानवयन करने की सटिकता ये तीनों दस साल तक बरकरार रखकर ग्यारवे साल में प्रवेश करना मैं मानता हूँ बहुत कठीन है दुनिया के कई देशों में भी देखागा जहाँ एक प्रकार से वाइबरंट लोक तंत्र है वहाँ पर ऐसे बहुत कम ही उदान दिख्याई पड़ते ही और इसका कारण है कि दस साल में देश की बाहरी सुरक्षा देश की आंतरिक सुरक्षा और देश की रक्षा प्रणाली इसको मजबूत करकर एक सुरक्षित भारत बनाने में नरेंद्र मोधी सरकार ने बहुत बड़ी सफलता मोधी जी के नित्रूतों में प्राप्त की है सिक्षा के अंदर आमुल चूर परिवर्थन हमारे चीर पुरातन सिक्षा सैक्षिनिक मुल्यों को समाहित करते हुए हमारी भासाओं को गवरनवाईत करते हुए और आधूनिक से आधूनिक सिक्षा को समाहित करते हुए नई सिक्सानिती लाने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया है। जब मेकिन इंडिया का नारा दिया गया, काफी लोग इसका मखोल उडाते थी। मगर आज मैं बहुत फक्र के साथ कह सकता हूँ कि भारत पूरी दुनिया में उत्पादन का सबसे चहता कैनर बन चुका है और यह वास्तविक्ता है। हमारी बिजिटल इंडिया की योजना को दुनिया के कई देश समधना भी चाते हैं, स्विकारना भी चाते हैं और उसको अपने विकास का आधार भी बनाना चाते हैं। ईकोनोमीके 13 के 13 पैरामिटर्स में चाहे बैंकिंग हो, चाहे मुदरस्पित हो, चाहे विकासदर हो, हर पैरामिटर में हमने डिसिप्रिन लाई हैं और प्रगती भी की हैं। अंतरिक्स के क्षेत्र में आज सभी लोग भारत को भारत का अंतरिक्स के क्षेत्र में भरविश्य उजवल है इसको एकनोलेज करते हैं। दस बर्स में आजादी के बाद पहली बार दुनिया ने रीड की हड़ी वाली विदेशनिती को देखने का मौका मिला है। भारत की विदेशनिती में मेरे जैसे कई लोगों को रीड की हड़ी दिखाई नहीं पड़ती थी। अब भारत की विदेशनिती में रीड की हड़ी दिखाई पड़ती है। दस साल में देश के साट करोड गरीबों को एक ही दस साल में घर, सोचाले, गैस, पीने का पानी, बीजली, पांच किलो मूद का नाज और पांच लाग तक की स्वास्त की सुवेधायें देने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया है। और हमें लक्स लेकर चले हैं कि अगरी बार जब चुनाओं में जाएंगे इस देश में कोई व्यक्ति घर बगर का नहीं होगा। अमरूत काल का जब वर्स आया, मैं इसका साक्से हूँ, कई सारे सुझाव आये थे। और मोधी जी ने हमेशा की तरह अपनी अनूठी स्टाइल से अमरूत काल के वर्स को इस तरह से मनाया कि जब अमरूत काल का वर्स समाप्त हुआ, तो अमरूत काल सुरू हुआ। और 140 करोड लोग 2047 में महान भारत की रतना के संकल्प के साजिदार बने और भारत के विकास की यातरा के भी साजिदार बने। एक प्रकार से 140 करोड की जनता को इतने महान लक्स के साथ जोड़ना ये बहुत वड़े विश्वसनी हता का प्रमान है जो मोदी जी में देश की जनता देखती है। तीसरे मेंडेट के बाद 100 दिन समाप्त हो रहे हैं, 100 दिन में लगबग लगबग 15 लाग करोड रुपे की परियोधनाओं को चालू किया गया है। 100 दिन को मैंने 14 स्तंभों में बाटा है, मैं एक-एक करकर सब के लिए कुछ न कुछ कहना चाहूंगा। इंफ्रास्ट्रक्चर का जहां तक सवाल है, 100 दिन में 3 लाग करोड की परियोधनाओं हमने गोशित भी किया, इंप्लिमेंटेंशन भी शुरू हुआ है। माराश के वद्वान में 76,000 करोड की लागत से मेगा पॉर्ट वनेगा, जो पहले दिन से ही विश्व के 10 प्रमुक बंदर गाहों में सामिल होगा। 49,000 करोड की 25,000 अनकनेक्टेड गाहों को जोडने की योजना, ए योजना 100 की आबादी वाले गाहों को भी जोड़ेगी। तो एक प्रकार से मजले, तोले और आदिवासी क्षेत्रों की छोटी वसाहतों को भी अब रोड से बारमासी करेंक्टीद दी जाएगी। 50,600 करोड की लागत से भारत के बड़े रोडों को भी बढ़ाने का नेनाय नरेंद्र मोधी सरकार ने किया है। वारानसी में लाल बादूर सास्त्री इंटरनेशनल एरपोर्ट, पस्यम मंगाल में बागडोगरा, बिहार में बीहिटा में उन्नयन और अगत्ती और मिनी कोई में नवी हवाई पट्टी बना कर परियतन को बड़ावा देने के लिए आगे बढ़े हैं। बैंगलोर मेट्रो के फेज तीन, पुने मेट्रो, ठाने इंटिग्रर रिंग मेट्रो और कई सारे मेट्रो के प्रोजेक्ट भी हमने इस वाद दिन में आगे बढ़ा है। किसानों को और कूशी का जहां तक सवाल है, सत्तरवी की प्रदान मंत्री किसान सन्मान योजना की साड़े 9 करोड किसानों को 20,000 करोड रुपया वित्रित किया गया। और अभी तक कुल 12 करोड 33 लाग किसानों को 3 लाग करोड रुपया वित्रित किया गया है। खरीब फसलों का MSP बढ़ाया गया है। मैं MSP पर जरूर कहना चाहूंगा कि आप लोग भी आंकरों का ध्यान करियेगा। UPA सरकार और कॉंग्रेस की राज्य सरकारों से कई गुना ज्यादा MSP की खरीदी भारतिय जनता पार्टी की नरेंद्र मोधी सरकार ने की है, हमारी NDA सरकार ने की है। सरकार किसानों के घीतों को समर्पित है। मक्के से इथेनल के उत्पादन के लिए सहकारी चीनी मिलो के इथेनल उत्पादक इकाईयों का मल्टी फिड इथेनल इकाईयों में दुपानतरन किया गया है। अब वुनकेवल गन्ने के रस से मक्के से भी इथेनल उत्पाद कर पाएंगे। तो जिस वक्त देश में चीनी की जरूर्यात होगी, तब गन्ने का रस का उप्योग नहीं होगा, मक्के का उप्योग होगा और चीनी ज्यादा होगी, तब चीनी के रस से इथेनल बनेगा। हमने प्याज और बासमती चावल की नियुनियतम निरियात मुल्य MEP को हटा दिया गया है, प्याज पर निरियात सुल्क 40 प्रतिसत से 20 प्रतिसत करा है, और एग्री स्योर नाम का एक नया फंड लॉंच करने का भी हमने काम किया है। मध्यमवर्ग को भी इसोव दिनों में कई सारी राहत दी गई है, टैक्स राहत साथ लाग तक की आए पर अब कोई टैक्स नहीं लगेगा। प्रदानमंत्री सुर्यगर मुप्त बिजली योजना एक प्रकार से 2024 के बीच, 2024 के भी धाई लाग से ज्यादा गरों में सवर उर्जा का सिस्ट्रिम अब तक लग चुका है। एक अनूठी योजना है, जिससे मध्यमवर के परिवारों का बिजली का बिल्तो मुप्त होई जाता है। साथ में सवर उर्जा के हमारे लक्स की पूर्थी के लिए भी वो कंट्रिब्यूट करते हैं। PME Bus सिवा Environment Friendly System तयार करने के लिए लगबग 3400 करोड की सहायता से हमने PME Bus सिवाओ की स्विकृति दी है और स्टार्ट अप को वित्ति रहत और इनुवेशन को बढ़ावा देने के लिए स्टार्ट अप पर 31% का बोज डालने वाले एंजल टेक्स को समाप्त करने का भी निन नेशनल इंडस्ट्रियल कोरिडर डेवलोप्मेंट पोग्राम के तहर बार इंडस्ट्रियल जॉन बनाये जाएंगे वो कहीं न कहीं बड़े नेशनल हाइवे से लिंक होंगे इसके आसपास होंगे इसनल इंडस्ट्रियल कोरिडर डेवलोप्मेंट पोग्राम के तहर 12 इं शेत्र में बनाने का हमने नेने किया है। शेत्र में मिल पाएगा और उनके व्यापार को नई सरलता और सामर्थ दोनों मिलेगा। और एक मुस्त सहायता राशी देने का भी नेने हमारी सरकार ने किया है। केंडर सरकार ने भी लगबग लगबग कई हजार नियुक्तियों की गोचना की है। कैपिटल एक्स्पेंडिचर को बढ़ा कर ग्यारा लाग ग्यारा हजार करोड तक पहुचाना ये अपने आप में एक मिल का पत्थर है। इससे कई युवाओ को रोजगारी के नए अवसर पैदा होंगे और हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर भी मजबूत होगा। PLI स्कीम और 12 इंडर्स्ट्रिल जॉन के विकास से भी तजग्य युवाओ की नौकरियों का स्रूजन होगा। स्टार्टप और MSME के लिए जो वित्य प्रोस्ताहन हमने दिया है वो भी युवाओ के लिए कारगर साबित होने वाला है। दिन डायाल अंतियोदय योदना के तहट 10 करोड से अधीक महिलाओ को संगठीत कर 90 लाग से अधीक स्वयम सहायता जूत बनाए गए हैं। और लगपती दिदी योदना के तहट 11 लाग नई लगपती दिदियों को ये 100 दिन में प्रमान पत्र दिया गया है। एक करोड से अधीक लगपती दिदियां प्रतिवर्स एक लाग रूपया सालाना कमाई कर रही हैं। ये महिलाओ के लिए एक लाग का रासी एक स्वपन मना जाता था। को स्वमान के साथ अपना जीवन जी दें। इसके साथ परियटन दिदियों जो गाइड का काम करेगी। परियटन मित्रों और ड्रॉन दिदि के माध्यम से से जुड़ने का काम भी हमने किया है। प्रदान मंत्री जन जातिये उन्नत ग्राम अभियान इसके तहट 63,000 जन जातिये गाउं का पून विकास किया जाएगा। जिसे पांच करोड आदिवासियों की आर्थिक स्तिती में सुड़ार आएगा। ये योदना के तहट गाउं को प्राथमिक जरूर्यातों से और प्राथमिक सुविदाओं से संपून यूप्त किया जाएगा। अनुसीची जन जाति के दिव्यान व्यक्तियों के लिए तीन लाख नए पहचान प्रत्र एक अभ्यान चलाकर एक सौ दिन में दिये गएं। क्लब ये मॉडल आवास ये विध्यालय एक नए पहलू के साथ नए आयामों के साथ फिर से इंट्रिड्यूज हो रहा है। वकप संसोधन विधैक 2024 वकप संपत्यों के प्रबंधन और संडक्षन और उसके दुरूपयोग तिनों के कमिटेड है और आने वाले दिनों में पार्लामेंट में इसको पारित किया जाएगा। पिशमान भारत योदना अद्देश के कई करोड लोगों के जीवन का सरल जीवन का आधार बनी हुए। पांच लाग तक का स्वास्त से जुड़ा सभी खर्चा एंडिये की नरेंद्र मोधी सरकार उठा रही हैं और ये प्रदान मंत्री जी का बड़ा महतोकांक्सी पोग्राम है। जैसा हमने हमारे गोशना पत्र में वादा किया था सत्तर वर्ष या उससे अधीक आयू के सभी व्रुद्ध नागरिकों को पांच लाग तक का मुप्त कवरेज दिया जाएगा। इसमें जो घरीब घर में सत्तर साल से अधीक वाले लोग हैं उनको अपने कार के अलावे और पांच लाग दिया जाएगा तो उनका कवरेज एक प्रकार से दस लाग तक किया जाएगा। करीब करीब साड़े चार करोड परिवारों के छे करोड व्रुद्ध नागरिकों को इसका फाइदा मेंगा इसमें आई की कोई सिमा नहीं रखी गई। 75,000 नई मेडिकल सीटे बढ़ा कर हम मेडिकल एज्यूकेशन के लिए विदेश पर की निर्भरता को लगबग लगबग समाप्त कर देंगे। हमारी पूरी रिक्वार्मेंट एप 75,000 सीट बढ़ने के साथ ही पूरी हो जाएगी और इसके लिए हमने तीन साल का लक्स रखा है। हमेट ठीका करन के लिए उसको डिजिटल बनाने के लिए यूविन पॉर्टल भी यही 100 दिन में शुरू किया गया है। और देश के डॉक्टर की एक सेंट्रलाइज रिपोजटरी बनाने का काम भी इसी 100 दिन में हुआ है। 23 अगस्त को पहला अंतरिक्स दिन मनाया गया है। से कीसोरों को और युवाओ को अंतरिक्स के शित्र में रूची लेने के लिए प्रोचसाहन देने के लिए और उनका हैंड होडलिंग करने के लिए धेर सारी योदना इस सुदू की गई। के लिए एक हजार करोड के वेंचर कैपिटल फंड की योदना भी हुई आपदा प्रबंदन के लिए राष्ट्रिय डेटाबेज और ग्रामिन भूमी रेकोर्ड के लिए भूवन पंचायत पॉर्टल भी सुदू किया गया। सेमी कंड़क्टर गुजरात के सानन में सेमी कंड़क्टर की 21 थापित की गई। तीन नए कानून इंप्लिमेंट किये गए भारतिय डंड सहिता, भारतिय नागरिक सुरक्षा सहिता और भारतिय शाक्स अधिनियम। ये तीनों क्रिम्नल जश्टिस सिस्टिम के पूर्ति करने वाले कानून आने वाले दिनों में हमारी क्रिम्नल जश्टिस सिस्टिम को न केवल लोक भोग्य बनाएंगे, लोगों को न्याय मिलने का एक सरल रास्ता होगा समय पर न्याय मिलने की सरुवात होगी और मैं बड़े विश्वास के साथ आपको बताना चाहता हूँ कि तीन साल के बाद जब इसका complete implementation समाथ होगा हम दुनिया में सबसे आधूनिक criminal justice system रखने वाले देशों में से एक बन जाएंगे सहरी बाड़ प्रबंदन के लिए 6350 करोड लुपिय की नई योदना देश में पहली बार लाई गई लड़ाक में पांच नए जिले बनाए गए 25 जुन को समविदान हत्या दिन मनाने का फैसला करकर आने वाली पीडी को emergency जैसे काले दोर से देश को न गुजरना पड़े इसलिए जागरूत करने का एक हमिशा के लिए प्रयास करने का नियना लिया गया पुर्वत्तर में हाइड्रो इलेक्ट्रो परियोधनाओं की मनजूरी दी गई लगबख 41 करोड उपिया के साथ और राष्टिय ग्रीन हाइड्रोजन मिशन को सेकंट रिच को भी सुरू कर दिया गया मित्रो पियम मोदी जी का यूद के बीच में रूस और युक्रेन की महत्वपूर यात्राओं पूरी दुनिया आज के साथ नजर गड़ा कर बैठी है पहली बार भारत में इनोशको की विश्व दरोहर समीति की बैठक हुई आने वाले दिनों में इससे हमारी कई दरोहरों को वापिस लाने में हमें बहुत बड़ा फाइदा होने वाला है आपदा प्रबंदन अधिनियम इसको दोजार चौबीस में लोकसभा में पेस किया गया है और मैं मानता हूँ कि अर्बन फ्रड मेनेजमेंट अगनी समन सेवाए ग्लेसियर जिल्वी स्पोर्ट फ्लड और अन्यट डिजास्टर के मिटिगेशन के हितु यह जो आपदा प् 554 करोर की योधिना भी इस सब विशिष्ट आपदाओं के लिए निश्चित किये गए हैं चार सतंबर को 35 सालों के संगर्स के बाद त्रिपूरा में एनलेप्टी और एटी टीएप के साथ सांती समझोता किया गया है मानस हेल्प लाइन नार्कोटिक्स की रोकदाम के अगले 5 साल में 5000 साइबर कमंडो तैयार किये जाएंगे और साइबर अपराद के लिए सस्पेक्ट रजिस्ट्री भी तैयार की जाएगे इतना सारा जो काम उसको अंजाम देने में सफलता मिली है उसका कारण है जब हम चुनाओ में गए रादनितिक पार्टियां और चुने हुए प्रतिनितितों चुनाओ में गए थे परन्तु मोदी जी ने चुनाओ के छे मेने पहले ही बीरोक्रसी को एक काम दिया था कि पाइपलाइन में जितनी भी चीजे पड़ी है जो भी नई सरकार आएगी उसके लिए समाप्त करकर रखे जिससे देश के विकास के घती में बाधान उत्वन हो इसी का परिणाम है कि ये लगबग लगबग लाखो करोडों के काम सौ दिन के अंदर ही हम कैबिनिट तक की पूरी प्रोसीजर और कई जगे तो टेंडरिंग भी समाप्त कर चुके हैं इसके कारण देश की विकास की गती न केवल बढ़ेगी देश सुरक्षित संपन होगा और नई सिक्सानिती क को इंप्लिमेंट करकर सिक्सा के सीत्र में भी हम आगे बढ़ेंगे मैं आशा करता हूं कि मोदी जी के नेत्रुत में ये जो विकास का रत चला है वो आगे पर भी चला रहेगा इसका हम सभी को विश्वास है